नमस्कार दोस्तों, स्टॉक मार्केट स्टडीज़ में फिर से एक बार आपको स्वागत है। तो आज मैं बात करने वाला हूँ AUTO SECTOR के बारे में, क्योंकि आप पिछले दिनों में आप देखे हैं जितने सारे सेक्टर से सिर्फ फार्मा सेक्टर को छोड़ के हर सेक्टर में बहुत ज़बरदस्त तेज़ी से गिरावट देखने को मिला। तो उसका जो मेन रीज़न है वो है कोविड, मतलब कोरोना के नया वेरिएंट। तो एक कोविड का नया वेरिएंट ऑब्वियसली साउथ अफ्रीका में आपको देखने को मिला है। तो इस वेरिएंट के बारे में मैं बहुत बार बता चुका हूँ, फिर भी मैं बत-, आपको फिर भी एक बार अपडेट देता हूँ कि इस जो वेरिएंट है वो डब्ल्यू एच ओ, अ, ने बता रहा है कि इस जो वेरिएंट है वो पिछले जितने सारे वेरिएंट आया था उससे भी बहुत खतरनाक है और उससे भी ज़्यादा यहाँ पे स्प्रेड करते हैं। तो अगर ये कोरोना के वेरिएंट कंटिन्यू रहते हैं और ऑल ओवर इंडिया में भी अब आज आ जाने का कोई भी न्यूज़ आ जाता है तो आपको ज़बरदस्त एक, अ, गिरावट और भी मार्केट में देखने को मिल सकता है। तो आज मैं बात कर, कर, करूंगा AUTO SECTOR के बारे में। जितने सारे AUTO SECTOR है उसमें किस तरीके से गिरावट हो रहा है और इस गिरावट के टाइम में आपको कौन सा स्टॉक में खरीदारी करना चाहिए, मगर और भी स्टॉक गिरावट हुआ तो कौन सा स्टॉक में खरीदारी करना चाहिए और कौन सा स्टॉक से निकल जाना चाहिए, उसके बारे में यहाँ पे बात करूंगा। तो वीडियो को पूरा देखना और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब कर लेना। तो चलो देखते हैं आज के सारे स्टॉक के बारे में। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे इंडाइसेस के ऊपर आ चुका हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं जितने सारे इंडाइसेस है सिर्फ फार्मास्यूटिकल को छोड़ के हर कोई इंडेक्स में आपको नेगेटिव देखने को मिला। तो यहाँ पे निफ्टी AUTO के बारे में बात करूँ तो करीबन साढ़े चार परसेंट तक यहाँ पे गिरावट, three point three five percent का गिरावट यहाँ पे देखने को मिला। तो इतना ज़बरदस्त गिरावट देखने को मिल रहा है, सिर्फ एक ही कारण है, वो है कोरोना के नया वेरिएंट के चक्कर में। देखिए ये जो प्रॉब्लम है, आप देखिए इंडियन मार्केट गिर रहा है और कौ-, कोई भी स्टॉक गिर रहा है तो उसके पीछे इम्पैक्ट देख लीजिए, वो प्रॉब्लम देख लीजिए। प्रॉब्लम अगर इंटरनली प्रॉब्लम है तो बहुत दिक्कत हो सकता है कंपनी के ऊपर। अगर क-, प्रॉब्लम एक्सटर्नली प्रॉब्लम है, एक्सटर्नली मतलब ओवरऑल सब, सब स्टॉक में इस प्रॉब्लम इशू चल रहा है तो वो उसको एक्सटर्नली प्रॉब्लम माना जाता है। ज-, जैसे मान के चलिए AUTO SECTOR में क्या प्रॉब्लम है। देखिए AUTO SECTOR में तो पहले से ही प्रॉब्लम, अ, खड़ा हुआ है, वो है सेमीकंडक्टर का प्रॉब्लम। तो सेमीकंडक्टर के इशू से मतलब जो माइक्रोचिप है उसके शॉर्टेज के इशू से यहाँ पे बहुत सारे, अ, मतलब जितने सारे गाड़ी बनाने वाला कंपनी है वो उतना ज़्यादा मैन्युफैक्चरिंग नहीं कर पा रहा है जितने सारा डिमांड है। तो ये तो सबसे बड़ा प्रॉब्लम है और ऑब्वियसली ये प्रॉब्लम इंटरनली नहीं है, एक्सटर्नली है। साथ ही साथ पिछले दिनों में जो मार्केट गिरावट हुआ था और बाद में भी अगर गिरावट हुए तो वो टोटल प्रॉब्लम रहेगा, वो टोटली एक्सटर्नली प्रॉब्लम रहेगा, क्योंकि कोरोना के सिचुएशन में तो हर कोई सेक्टर गिरेंगे तो उसी के साथ साथ AUTO SECTOR भी गिरावट होंगे। क्योंकि देखिए जब कोरोना के सिचुएशन आएगा, फिर से लॉकडाउन अगर चालू हो जाएगा तो ज़्यादातर गाड़ी बेचना कम हो जाएगा, मार्केट में, अ, न, लोग घर से बाहर निकलना बंद करेंगे, कम करेंगे, तो क्या होगा, गाड़ी बेचना कम होगा। सिर्फ गाड़ी नहीं, हर कोई सेक्टर में सेल्स कम डाउन हो जाएगा और ज़बरदस्त शेयर में गिरावट देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे बहुत सारे ऑटोस कंपनीज है, आप सभी को ऑटो कंपनी मान सकते हैं। यहाँ पे AUTO SECTOR में जितने सारे कंपनीज है, तो इस कंपनी के सारे के बात मैं नहीं करूँगा, कुछ कंपनी के बारे में यहाँ पे बात करूँगा और आपको मैं बताऊँगा उस कंपनी से कौन सा बेस्ट है फ्यूचर के लिए। तो एक एक करके मैं इस कंपनी के बारे में यहाँ पे दिखा देता हूँ, आप देख लीजिए। तो सबसे पहले मैं BAJAJ-AUTO के ऊपर चले जाता हूँ। देखिए BAJAJ-AUTO मेरा फेवरेट स्टॉक भी है, क्योंकि ये two wheeler and three wheeler दोनों मतलब प्रोजेक्ट के ऊपर काम करते हैं। तो BAJAJ-AUTO के प्राइस रेंज देखकर आप घबरा जाना मत। देखिए पिछले दिनों में उतना गिरावट होने के बाद भी BAJAJ-AUTO ने मात्र 1.67% का गिरावट देखने को मिला। तो इसका मैक्सिमम चार्ट पैटर्न आपके सामने ओपन कर दूं तो आपको एक शानदार नजरिया देखने को मिलेगा। हाँ, आप कहेंगे सर यहाँ पे बहुत ज़बरदस्त गिरावट हुआ था। देखिए इस तरीके से गिरावट बहुत जगह में आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि कंपनी ने अप्स एंड डाउन लेकर ही चलना पड़ता है। तो यहाँ पे भी गिरावट हो रहा है, तो मुझे लगता है गिरावट के बाद और भी उछाल देखने को मिलेगा, क्योंकि देखिए जितने बार गिरावट हुआ है उसके बाद नेक्स्ट टाइम जो हाई किया है और भी उससे भी ज़्यादा हाई यहाँ पे देखने को मिल रहा है। तो इस कंपनी के ऊपर फोकस रखना, क्योंकि कंपनी का मार्केट कैपिटलाइजेशन 96,000 करोड़ है। तो ये ये मैं ये मेरा फेवरेट स्टॉक है, इसके ऊपर जरूर फोकस रखना और आपको मौका मिले तो कभी भी स्टॉक में निवेश करने के लिए सोचना। तो दूसरा जो कंपनी है वो TVS मोटर है। ये भी खराब कंपनी नहीं है। कंपनी के इलेक्ट्रिक व्हीकल के ऊपर एक नया ज़बरदस्त न्यूज आया था, बहुत बड़ा इन्वेस्टमेंट करने वाला है करने वाला है ये TVS मोटर ने। सबसे पहला टू व्हीलर बनाने और थ्री व्हीलर बनाने वाला कंपनी जितने सारे हैं उसमें से सब सबसे पहला आ, जो फर्स्ट स्टेप इलेक्ट्रिक व्हीकल के ऊपर पैर रखा है वो है TVS मोटर। TVS मोटर एक ज़बरदस्त काम करने वाला कंपनी है, इसके ऊपर भी फोकस रखते हैं। पिछले दिनों में देखिए साढ़े तीन परसेंट का गिरावट देखने को मिला था और इसका मैक्सिमम चार्ट पैटर्न ओपन कर दूँ, देखिए इसका भी चार्ट पैटर्न खराब नहीं है, मगर हाँ यहाँ पे ज़बरदस्त गिरावट हुआ था। इस गिरावट आपको हर कोई AUTO SECTOR में देखने को मिलेगा, क्योंकि सेमीकंडक्टर का जो प्रॉब्लम है उस प्रॉब्लम के इशू से इस तरीके से गिरावट देखने को मिला है। तो इसमें पैनिक होने का जरूरत नहीं, कंपनी खराब नहीं है, कंपनी का परफॉर्मेंस भी खराब नहीं है। फाइव स्टार रेटिंग वाला दोनों जो क्वार्टर है इस क्वार्टर में रिजल्ट किया, रिकॉर्ड तोड़ दिया हर रिजल्ट का। तो इस क्वार्टर के ऊपर मतलब इस कंपनी के ऊपर भी आप फोकस रखिए और आपको कभी भी मौका मिले तो आप इस कंपनी के ऊपर भी जा सकते हैं। इसका मार्केट कैपिटलाइजेशन मात्र थर्टी टू थाउजेंड करोड़ है। तो देखा जाए जितने सारे AUTO SECTOR है उसमें से इस कंपनी थोड़ा सा कम मार्केट कैपिटलाइजेशन इसके पास है। तो फिर भी मैं ये नहीं कहूँगा कंपनी ख़राब हो गया, कंपनी का परफॉर्मेंस ठीक ठाक है, इसके ऊपर भी आप जा सकते हैं। उसके बाद देखिए जो कंपनी का नाम यहाँ पे बताऊंगा वो है HEROMOTOCO। HEROMOTOCO भी एक अच्छा खासा कंपनी है, टू व्हीलर बनाने वाला कंपनी है और इस कंपनी का मार्केट कैपिटलाइजेशन सॉरी इस कंपनी का पिछले दिनों में करीबन ढाई परसेंट से भी ज़्यादा गिरावट देखने को मिला। मुझे लगता है कंपनी का पिछले दिनों में तीन परसेंट से भी गिरावट देखने को मिला था। तो इस कंपनी का चार्ट पैटर्न मैक्सिमम ओपन कर दूँ तो यहाँ पे भी आपको एक शानदार नज़ारा देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे भी जो गिरावट है, इस गिरावट का सिर्फ पीछे एक ही कारण है, वो है सेमीकंडक्टर का प्रॉब्लम, मतलब जो चिप का शॉर्टेज, तो उसीलिए कंपनी को बहुत सारा दिक्कत झेलना पड़ा। तो ये जो दिक्कत है वो टोटली एक्सटर्नली प्रॉब्लम है, मैं पहले आपको बता चुका हूँ। एक्सटर्नली प्रॉब्लम में आपको कुछ भी तकलीफ नहीं होगा, क्योंकि इस टाइप प्रॉब्लम कभी ना कभी तो ख़त्म हो जी हो ही जाएगा, तब कंपनी रॉकेट की तरह भागने को देखने को मिल सकता है। तो यहाँ पे देखिए कंपनी का मार्केट कैपिटलाइजेशन फिफ्टी थाउजेंड करोड़ है। आ, आ, अच्छा खासा कंपनी भी है, इसकी क्वार्टर बेसिस रिजल्ट भी खराब नहीं है, मगर नेगेटिव नहीं है, पॉजिटिव में ही है, तो उतना ज़बरदस्त भी प्रॉफिट नहीं किया है। तो इस कंपनी के ऊपर भी फोकस रखना, मगर अभी तक HEROMOTOCO ने उतना अच्छा खासा स्टेप नहीं लिया इलेक्ट्रिक व्हीकल के ऊपर। तो इस कंपनी जब इलेक्ट्रिक व्हीकल के ऊपर ज़्यादातर स्टेप लेंगे, मतलब ज़्यादातर इन्वेस्ट करेंगे, तो इस कंपनी के भी आपको अच्छा खासा मूवमेंट देखने को मिलेगा। तो इस कंपनी के ऊपर भी फोकस आपको रखना चाहिए। उसके बाद जो कंपनी का नाम आपको बताऊंगा वो है MARUTI. MARUTI ज़बरदस्त कंपनी है, इसके ऊपर आपको फोकस जरूर रखना है। मगर मुझे लगता है MARUTI से ज़्यादा आपको TATA MOTORS में ज़्यादा फोकस रखना चाहिए, क्योंकि MARUTI फोर व्हीलर बनाने वाला कंपनी है। तो MARUTI देखिए साढ़े पाँच परसेंट का गिरावट यहाँ पे देखने को मिला था पिछले दिनों में। तो इसका मैक्सिमम चार्ट पैटर्न ओपन कर दूँ तो यहाँ पे भी देखिए एक शानदार आपको मूवमेंट देखने को मिला। इस मूवमेंट के पीछे सिर्फ एक ही कारण है, जितने सारे थ्री व्हीलर बना, सॉरी थ्री व्हीलर माफी चाहता हूँ, फोर व्हीलर बनाने वाला कंपनी है, तो उस कंपनी के ऊपर सबसे ज़्यादा फोकस था MARUTI के ऊपर, क्योंकि ज़्यादातर मार्केट में आप देखेंगे MARUTI सुजुकी के ऊपर बहुत सारे गाड़ियाँ हैं। आप 2000 से, आप मैं उससे पीछे साल में नहीं जाना चाहता हूँ, 2000 से 2010 तक आप देखेंगे ज़्यादातर मार्केट में रो रास्ते में गाड़ी था वो है MARUTI सुजुकी का। तो इसीलिए MARUTI को सुजुकी बहुत ज़बरदस्त काम किया और इस तरीके से देखिए परफॉर्मेंस भी किस तरीके से किया। 2018 तक उसका परफॉर्मेंस था, उसके बाद धीरे-धीरे यहाँ पे डाउन ट्रेंड आया। उस डाउन ट्रेंड के पीछे ये भी एक कारण है, वो है सेमीकंडक्टर का प्रॉब्लम। तो इस कंपनी के ऊपर भी फोकस रखिए, ज़बरदस्त कंपनी है, टू लैक्स करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन रखते हैं, one of the largest company है इंडिया का अभी तक। और उसके बाद जो कंपनी का नाम बताऊंगा वो है TATA MOTORS, मेरा सबसे फेवरेट कंपनी भी है। फेवरेट में यही का क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि TATA MOTORS का एकदम लो लेवल करीबन करीबन एट्टी रुपीज़ से आ, मेरा आ, अभी भी स्टेक बाइंग है। तो इतना ज़बरदस्त प्रॉफिट होने के बाद भी मैं निकल नहीं रहा हूँ, क्योंकि TATA MOTORS में गिरावट हो कोई बात नहीं, क्योंकि इसका जो फ्यूचर का जो प्लान है, और मैं TATA MOTORS के ऊपर अलग से मैं वीडियो आपको बना के दिया पिछले दिनों में। TATA MOTORS खुद सेमीकंडक्टर का जो शॉर्टेज है, इसलिए खुद प्रोजेक्ट बनाने वाला है, खुद सेमीकंडक्टर जितने सारे माइक्रो चिप लगते हैं गाड़ी में वो खुद बनाएंगे इंटेल के साथ जुड़कर। तो तो इस, इसलिए TATA MOTORS मेरा one of the favourite company है, क्योंकि इसका देखिए परफॉर्मेंस भी ज़बरदस्त है। उसके बाद बहुत अच्छा खासा यहाँ पे गिरावट हुआ था TATA MOTORS में। उसके बाद जिस तरीके से कंपनी ने परफॉर्मेंस किया, मुझे लगता है TATA MOTORS फ्यूचर में एक सस्टेनेबल कंपनी बन सकते हैं। तो इसके ऊपर भी आपको फोकस होना चाहिए, क्योंकि इसका मार्केट कैपिटलाइजेशन 1.66 लाख करोड़ है, तो ज़बरदस्त मार्केट कैपिटलाइजेशन है, इस कंपनी के ऊपर भी फोकस रखिए। तो उसके बाद जो लास्ट कंपनी के बारे में बात करूँ वो है ASHOK LEYLAND. तो ASHOK LEYLAND भी ख़राब कंपनी नहीं है। इस कंपनी का भी देखिए पिछले दिनों में करीबन साढ़े छः परसेंट से गिरावट देखने को मिला। मैक्सिमम चार्ट पैटर्न आपको ओपन कर दूँ, देखिए इस कंपनी में भी अच्छा खासा परफॉर्मेंस आपको देखने को मिलेगा और साढ़े पाँच हज़ार परसेंट का रिटर्न भी दे चुके हैं। उसके बाद ज़बरदस्त गिरावट के बाद फिर से धीरे धीरे रिकवरी। तो इस कंपनी के बारे में ज़रूर कहूँगा, क्योंकि इस कंपनी का नया प्रोजेक्ट आने वाला था और नया एक बिग डील मिला था इलेक्ट्रिक व्हीकल के ऊपर अमेरिकन बाज़ार में, सॉरी ब्रिटेन में, और साथ ही साथ वो बासेस चलेंगे, ज़्यादातर बासेस इसका बिजनेस है और ऑल ओवर वर्ल्ड में इसका बास चलते हैं, मतलब बासेस का प्रोजेक्ट इसका है। तो इस कंपनी का भी जरूर फोकस रखना, क्योंकि डिफेंस में भी इस कंपनी बहुत इसका व्हीकल, बहुत सारे व्हीकल इसका काम करते हैं। तो इस कंपनी के ऊपर जरूर फोकस रखना। बहुत सस्ते में इस कंपनी का प्राइस मिल रहा है, क्योंकि इसका प्राइस इतना सस्ते में मिलने का एक ही कारण है, कंपनी स्प्लिट कर चुके हैं, इसीलिए इसका फेस वैल्यू अभी डाउन है, तो डाउन मतलब स्प्लिट, स्प्लिट हो चुके हैं, तो इसलिए सस्ते में आपको इस कंपनी का माल भी मिल रहा है। तो ये था कुछ सिक्स कंपनीज जिसका बारे में आप जरूर स्टडी करिए। देखिए मैं आपको इस कंपनी के कोई भी रिकमेंडेशन नहीं, नहीं दे रहा हूँ कि इस कंपनी में जाकर आप बाई कर लीजिएगा। आप इस कंपनी से हर पैरामीटर चेक करिए, कंपनी का फाइनेंशियल रिपोर्ट चेक करिए, उसके बाद आपको लगे हाँ कौन सा कंपनी बेस्ट है, तो उसके ऊपर आप निवेश कर सकते हैं। मेरे हिसाब से सारे कंपनी ख़राब नहीं है, सारे कंपनी अच्छा खासा परफॉर्मेंस कर रहा है। कुछ एक्सटर्नली प्रॉब्लम के इशू है, इशू चल रहा है, तो इसीलिए कंपनी में दिक्कत है। अगर कोरोना का सिचुएशन फिर से वापस आया, फिर से लॉकडाउन स्टार्ट हुआ, तो इस टाइप कंपनी में गिरावट देखने को मिलेगा, तब आपको एक मौका मिलेगा अच्छा खासा बाइंग करने का। तो और भी जितने सारे कंपनीज है, और भी जितने सारे कंपनीज है, मैं ख़राब नहीं कहूँगा, उस कंपनी भी एमआरएफ भी ज़बरदस्त कंपनी है, मगर एमआरएफ तो AUTO SECTOR से ऑब्वियसली टायर बनाना कंपनी है। अमर राजा बैटरी है, वो भी एक आ, मान के चलिए बैटरीज कंपनी है, और एक्साइड है वो भी बैटरी है। अमर राजा और एक्साइड के ऊपर मैं अलग से वीडियो बना चुका हूँ, उस वीडियो को आप जरूर देखना, बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। बालकृष्णन मतलब ये भी एक टायर कंपनी है। M N M M, sorry माफ़ी चाहता हूँ, और एक कंपनी के बारे में मैं नाम लेना भूल गया। एम एन एम एम मैं अभी आपको दिखा देता हूँ एम एन एम के बारे में। इस कंपनी के ऊपर भी आपको फोकस होना चाहिए, क्योंकि फोर थाउजेंड सॉरी फोर परसेंट का गिरावट हुआ था। मैक्सिमम चार्ट पैटर्न ओपन कर दूँ, इस कंपनी शानदार शानदार परफॉर्मेंस करता है। इस कंपनी के ऊपर भी आपको जरूर फोकस होना चाहिए। इसका मार्केट कैपिटलाइजेशन भी एक लाख करोड़ है। महिंद्रा महिंद्रा मेरा भी एक फेवरेट स्टॉक भी है, इस कंपनी के ऊपर भी आपको जरूर फोकस रखना। साथ ही साथ और भी जितने सारे कंपनीज है, यहाँ पे देखिए बॉस बॉस्को लिमिटेड है, ये भी एक बैटरी कंपनी है। भारत फोर्ज हैवी व्हीकल का कंपनी है।
यहाँ पे देखिए टिंडा टिंडिया जो है वो ये भी अच्छा खासा कंपनी है। तो हर AUTO SECTOR ख़राब नहीं है, मैं ख़राब नहीं कहूँगा, मगर कोई भी AUTO SECTOR से निवेश करने से पहले उसके ऊपर स्टडी करिए, उसके बाद निवेश करने के लिए सोचिए। तो आशा करता हूँ सारी जानकारी आपको मिल चुका है। मेरी वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर भी करना। मिलते हैं अगले स्टॉक लेके, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए।